स्वागत है आप सभी का आज की इस नई और फ्रेश वीडियो में, जहां हम लोग बात करेंगे जिम्बाब्वे वर्सेस SRILANKA के बीच होने वाले पहले ओडीआई मैच के बारे में। सो देखिए, काफ़ी दिनों के बाद जो है SRILANKA की टीम कोई मैच खेल रही है और मैच भी देखिए छोटी टीम से, जिम्बाब्वे से। और SRILANKA के लिए एक और बड़ा प्लस पॉइंट है, आपको ये तो मालूम ही होगा कि जिम्बाब्वे और SRILANKA में SRILANKA ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और उसके अलावा इनके पास एक होम एडवांटेज है। जो ये मैच खेला जाएगा वो इन्हीं के होम ग्राउंड पे रहने वाला है। कोलंबो के अंदर ये मैच खेला जाएगा, जहां पिछला मैच इंडिया वर्सेस SRILANKA का था। आपको याद हो, India versus SRILANKA Asia cup final का मैच, जहां पे पिछले मैच में मोहम्मद सिराज ने छः विकेट लिए थे SRILANKA के अगेंस्ट, और उस मैच में मोहम्मद सिराज हमारा कैप्टन भी था। तो चलो वो तो बात की बात है, अभी आपको वीडियो को देखिए पूरा देखना है। मैं इस मैच की सारी इन्फॉर्मेशन तो आपको बताऊंगा ही बताऊंगा कि कौन प्लेयर खेलेगा, बैटिंग ऑर्डर उसका क्या होगा, बॉलिंग अटैक में कौन मेन बॉलर है और आपके लिए कौन-कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है, वो तो नॉर्मली वो तो पता लगेगा ही लगेगा। साथ में ये अगर ये गेम कहीं डिपेंड है ना, तो ज़्यादातर ये गेम डिपेंड रहने वाला है कैप्टन और वाइस कैप्टन के ऊपर। और उनमें भी ये तीन बेस्ट ऑप्शन है, एक तो दिलशान मधुशंका, उसके अलावा दो वानिंदु हसरंग और सिकंदर रजा। इन तीन में से अब आपको बताइए, स्मॉल लीग में एक कैप्टन होता है और एक वाइस कैप्टन होता है, उसके अलावा तो बाकी के नौ प्लेयर ही आपको लेने पड़ेंगे। नौ प्लेयरों का गेम अलग होगा और कैप्टन वाइस कैप्टन का गेम अलग होगा। नौ प्लेयर का गेम हम बाद में देखेंगे, पहले हम क्लियर करेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने किसको है, क्योंकि आपको मालूम ही होगा कैप्टन वाइस कैप्टन जिस बंदे की परफॉर्मेंस दिखाएंगे वो ज़्यादातर मैचेस को जीतेगा ही जीतेगा। तो वीडियो जो है ना थोड़ी सी लंबी होगी ये वाली, लेकिन बहुत काम की वीडियो है। अगर आप इस मैच में चाहते हो विन करना या प्रॉफिट अर्न करना तो ध्यान से देखना वीडियो को। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। बाकी उसके अलावा ये चीज़ जरूर क्लियर कर दूं, देखिए वीडियो के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ना वो है Telegram. आप किसी की भी वीडियो जाके देख लो, आपको हर एक बंदा यही बोलेगा कि Telegram ज्वाइन कर लो, और उसका रीज़न होता है क्योंकि देखिए फैंटेसी एक ऐसी चीज़ है जो आपको तभी प्रॉफिट में रख सकती है जब आप उसकी कंडीशन के हिसाब से चलते हो। अब देखिए स्मॉल लीग की टीम, आप अगर स्मॉल लीग खेल रहे हो, ग्रैंड लीग खेल रहे हो, कुछ भी खेलो, जब तक आप टॉस की कंडीशन के हिसाब से टीम नहीं बनाओगे ना, आप प्रॉफिट नहीं कर सकते, और ये मैं लिख के दे सकता हूं। अब जिम्बाब्वे और SRILANKA में टीम कौन सी स्ट्रॉन्ग है? SRILANKA की टीम। अगर SRILANKA बैटिंग करेगी, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है अच्छा स्कोर आपको देखने को मिलेगा और उसी हिसाब से आपको टीम बनानी होगी। वहीं SRILANKA बॉलिंग करेगी तो भाई आपको उतना स्कोर देखने को नहीं मिलेगा जितना SRILANKA कर सकती है, तो उस हिसाब से टीम बनानी पड़ेगी। तो टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी ना वो आपको Telegram चैनल पे मिलने वाली है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जो भी ऐसे यूजर्स है जो ज्वाइन नहीं किए हैं वो जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। कमेंट बॉक्स में भी लिंक पिन किया हुआ है, आपका मन करे जहां से वहां ज्वाइन कर सकते हो।
उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ इन्वेस्टमेंट की, देखिए इस वाले मैच में मेरा इन्वेस्टमेंट रहने वाला है लीग इलेवन पे, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जिसने डाउनलोड नहीं किया है वो डाउनलोड कर लेना। उसके अलावा इस वाले मैच में, क्योंकि देखिए इन्वेस्टमेंट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ज़्यादातर मैचेस जो लोग खेलते हैं ना, मतलब लोग बहुत दिनों से खेल रहे होंगे, आप में भी कुछ लोग ऐसे होंगे जो फैंटेसी बहुत टाइम से खेल रहे हैं लेकिन प्रॉफिट में नहीं होंगे। तो उसका रीज़न ये होता है कि आपको पता ही नहीं है कि इन्वेस्टमेंट कब करना है, कितना करना है और कैसे करना है। अब देखिए इस वाले मैच की अगर मैं बात करता हूँ ना, अगर इन्वेस्टमेंट की, तो ये वाला मैच इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा होगा अगर SRILANKA की टीम टॉस जीत के पहले बॉलिंग करे। अब आप बोलोगे कि यार टॉस जीत के पहले बॉलिंग करे तो मैच अच्छा कैसे होगा, वो मैं आपको समझाऊंगा। बस यहाँ पे मेन पॉइंट में ये बताने वाला हूँ कि SRILANKA की पहली बॉलिंग पे आपके लिए मैच अच्छा होगा। बाकी तो आगे मैं आपको बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, आप देखते जाओ चीज़ों को, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट जो मैंने बताया ना उस पर फोकस करना, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इन्वेस्टमेंट। हालांकि जिम्बाब्वे पहले बॉलिंग करेगी, खेलेंगे तो हम तब भी, लेकिन थोड़ा कम इन्वेस्टमेंट होगा। बात करते हैं इस वेन्यू की। सो मैंने जस्ट अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था ना कि यहाँ पे आखिरी मैच खेला गया था इंडिया और SRILANKA का एशिया कप का फाइनल मैच, जिसमें इंडिया पूरे मतलब कोई विकेट गवाए जीत गई थी, ठीक है। और उसके अलावा SRILANKA की टीम ऑल आउट हो गई थी। मोहम्मद सिराज ने उस मैच में झंडे गाड़ दिए थे और उस विकेट उस मैच के अंदर मोहम्मद सिराज हमारा कैप्टन भी था। अब ये बात उन्हीं लोगों को पता होगी जो मेरे साथ कंटिन्यूसली बहुत पहले से जुड़े हुए हैं। जो नए लोग हो उनको ये चीज़ नहीं मालूम होगी। मेन चीज़ आपको यहाँ पे ये ध्यान देनी है कि ये विकेट जो है ना थोड़ा सा सूखा है, मतलब कि बॉलर्स के लिए ये ज़्यादा इफेक्टिव विकेट है कंपेयर टू बैट्समैन। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए जो सबसे बेस्ट चॉइसेस होंगे ना वो SRILANKA के बॉलर्स होंगे, या फिर वानिंदु हसरंगा तो है ही, खेलेगा वो इस मैच में, तो ये ध्यान देना, ठीक है। अभी आपको और चीज़ें बताऊंगा। यहाँ पे मेन पॉइंट ये, आपको टीम बनानी है बॉलर्स को फेवर करते हुए। और जैसा मैं आपको बोल रहा था ना कि इंडिया, ये न्यूजीलैंड, ये क्या नाम है आपका, जिम्बाब्वे और SRILANKA का ये मैच क्यों अच्छा है SRILANKA की पहली बॉलिंग पे, तो यहाँ से मैं आपको समझा भी देता हूँ, ठीक है। फिर बाद में मैं आपको और भी चीज़ें बताने वाला हूँ, कौन खेलेगा कौन नहीं खेलेगा। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए देखिए, SRILANKA की पहली बॉलिंग पे मैच क्यों अच्छा है, पहले मैं ये क्लियर कर देता हूँ। देखिए SRILANKA की बॉलिंग पे ये मैच इसलिए अच्छा है क्योंकि यहाँ पे SRILANKA की टीम जो है ना वो स्ट्रॉन्ग ज़्यादा है और लगभग हाई चांस है कि टीम मैच को भी जीतेगी, हाई चांसेस है। तो अगर मैच जीतेगी तो ऑब्वियस सी बात है ये इनकी बॉलिंग की वजह से जीतेगी, ना कि बैटिंग की वजह से, क्योंकि इनकी बैटिंग तो अच्छी है ही लेकिन बॉलिंग और भी अच्छी है। तो अगर ये पहले बॉलिंग करती है ना तो हमारे लिए मैच अच्छा क्यों है ये क्लियर कर देता हूँ। देखिए अगर आप देखोगे ना, ये जो टीम SRILANKA है ना उसके पांच मेन बॉलर है, ये पांच लगभग ओवर फिक्स है कि यही करेंगे। अगर कोई मान लो और बॉलर पिटाई होती है जिसकी, तो उसकी जगह पे शनाका बॉलिंग करेगा। लेकिन आपको पता है कि जिम्बाब्वे के बैट्समैन इतने कहाँ अच्छे कि वो इनकी पिटाई कर इनके ओवर कट हो, है ना, तो मोस्ट लाइकली यही ओवर करेंगे। अब ज़्यादातर लोगों का कैप्टन वाइस कैप्टन पता है कौन होगा, वो होगा सिकंदर रजा। और ऑब्वियस सी बात ही है भी अच्छा प्लेयर, मैं भी करूंगा इसको कैप्टन, नहीं तो वाइस कैप्टन तो करूंगा ही करूंगा, लेकिन इसकी टीम अगर पहले बॉलिंग करेगी ना तब, क्योंकि अगर इसकी टीम पहले बॉलिंग करेगी तो ये पचास ओवर कंफर्म फेंकेगी ये टीम, और पचास ओवर में दस ओवर इसके कंफर्म है, और दस ओवर में एक दो विकेट निकाल निकाल लेगा, आराम से निकाल लेगा, क्योंकि विकेट टेकिंग नेचर का बॉलर तो है ये, लेकिन पचास ओवर फेंकेगी तब। अब मान लो ये टीम पहले बैटिंग करती है और इन्होंने स्कोर किया डेढ़ सौ, दो सौ भी स्कोर किया ना, तो भी ज़्यादा स्कोर नहीं है ओडीआई फॉर्मेट के हिसाब से, और वहाँ पे वो आराम से खेलेंगे, क्योंकि ओपन में आप देखोगे ना एन फर्नांडो पाथुम निसंका नहीं खेलेगा, मैं ये भी क्लियर कर दूँ, ठीक है। तो इनको विकेट मिले ना मिले वो अलग ही लेवल की बात है, फिर वो मतलब चांसेस थोड़े कम हो जाएंगे। बात करते हैं इनके बैटिंग के बेस पे वीसी, तो उससे बेटर ये होगा दिलशान मधुशंका के साथ आप वीसी के रूप में जाइए, क्योंकि देखिए पावर प्ले में ना इनके पास जो बैट्समैन है ना वो उतने अच्छे नहीं है, तो पावर प्ले में भी विकेट के चांसेस है मधुशंका के, और पावर प्ले में अगर वह नहीं भी लेता है ना तो डेथ में भी बॉलिंग करेगा, तो उस केस में क्या है वीसी के लिए ये बेहतर हो जाएगा और हमारी टीम डिफरेंट हो जाएगी लोगों से, क्योंकि लोगों का कैप्टन वाइस कैप्टन ही होगा और हमारा गेम कैप्टन वाइस कैप्टन पे तो आ ही जाएगा, और फिर आराम से कॉम्बिनेशन भी बनेगा। तो मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ रही होगी कि क्यों ये मैच SRILANKA की बॉलिंग पे अच्छा है। और बाकी भाई आपका मन करे जैसे इन्वेस्ट करो, क्योंकि मैं मेरा काम है आपको चीज़ों को समझाना और आपका काम है उसको सही तरीके से यूज लेना नहीं लेना, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी उसके अलावा देखिए एक्सपेक्टेड है दो सौ सत्तर से दो सौ अस्सी, स्पेशली SRILANKA की पहली बैटिंग पे। ZIMBABWE भी अच्छी टीम है, इसमें कोई डाउट नहीं, बहुत अच्छी टीम है, लेकिन देखिए थोड़ा सा फेवरेट आप SRILANKA को ही करना, ठीक है। ZIMBABWE अच्छी है उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन SRILANKA के होम ग्राउंड पे SRILANKA को हराना थोड़ा मुश्किल होगा, स्पेशली ZIMBABWE के लिए, क्योंकि अगर इंडिया जैसी टीम होती तो फिर हम फिर भी उम्मीद लगा सकते थे, लेकिन अभी और भी कमज़ोर टीम है, ZIMBABWE SRILANKA से कमज़ोर है। यहाँ से देखिए अगर मैं बात करता हूँ प्लेइंग इलेवन की, तो पाथुम निसंका जो है अनअवेलेबल होंगे, यानी कि वो इस मैच में नहीं खेलेंगे। उनकी जगह पे एन फर्नांडो और अविष्का फर्नांडो ये दोनों प्लेयर ओपन करेंगे। कुसाल मेंडिस जो है वन डाउन आएंगे, Sadeera Samarawickrama second down, C Asalanka third down, फिर दसुन शनाका। हसरंगा की बहुत दिनों के बाद वापसी हुई है, बहुत ही शानदार प्लेयर। दुनित वेलालगे, दिलशान मधुशंका, दुष्मांता चामीरा और माहिश तीक्ष्णा। एक दो तीन चार पाँच, ये इनके पांच तो प्रॉपर मेन बॉलर है। छठे नंबर पे दसुन शनाका और सातवें नंबर पे असलंका। असलंका के चांस थोड़े से ज़्यादा है शनाका से, ठीक है। अब इन पांच में भी दस दस ओवर में मधुशंका, हसरंगा, दुष्मंता चामीरा और तीक्ष्णा इनके कंफर्म है। ओवर्स की कटिंग केवल दुनित वेलालगे की होगी और इनके ओवर कट होके किसी को भी मिल सकते हैं। जहां सेवन प्लस फोर की टीम बनती है वहां पे आराम से इन पांच को ले लेना पहले तो, एक बार के लिए वेलालगे को ड्रॉप कर सकते हो, कोई बड़ी डिफिकल्टी होगी नहीं। फिर भी मान लो नहीं करते हो ना तो भी काम चल जाएगा, क्योंकि एन फर्नांडो को तो वैसे भी कम लोग लाने वाले हैं ना, तो यहाँ से आप आराम से अविष्का और कुशाल मेंडिस को ले लेना। और ड्रीम इलेवन पे खेलते हो तब तो आप सदीरा को भी ले लेना, कोई डिफिकल्टी नहीं आएगी, क्योंकि वहाँ तो आठ प्लेयर भी ले सकते हैं ना एक टीम से, तो आराम से टीम बनेगी। और जैसे ही जिम्बाब्वे पहले बॉलिंग करेगी, अब आपके लगने वाले हैं एल। उसका रीज़न क्या है, चलिए मैं आपको एक बार जिम्बाब्वे की लाइनअप में भी लेके चलता हूँ, तब आपको बताता हूँ, ठीक है। बेंच के प्लेयरों में आपको काफ़ी सारे प्लेयर दिखेंगे जिसमें चांसेस किसी के भी आ, आ, मतलब खेलने के थोड़े कम है। मधुशन में भी खेले लेकिन थोड़े कम चांसेस है। तीक्ष्णा, चामीरा और मधुशंका ये जो है पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे, मोस्ट लाइकली मधुशंका और तीक्ष्णा ही करेंगे। आ, उसके अलावा चामीरा कंफर्म डेथ में आएगा मधुशंका के साथ। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड इस वेन्यू पे और अगेंस्ट, तो एन फर्नांडो का पहला मैच होगा इंटरनेशनल फॉर्मेट में ओडीआई का, और जिम्बाब्वे के अगेंस्ट भी और इस वेन्यू पे भी। अविष्का फर्नांडो का भी पहला मैच होगा जिम्बाब्वे के अगेंस्ट। बाकी इस वेन्यू पे अविष्का फर्नांडो ने बहुत अच्छी अच्छी इनिंग खेली है और ऑब्वियस सी बात है यार, SRILANKA का प्लेयर है तो वेन्यू पे तो अच्छी इनिंग वैसे ही होगी। कुशाल मेंडिस की बात आती है, एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, और जिस तरीके से भाई ये बंदा खेलता है ना, आप इसको कैप्टन बना सकते हो आंख बंद करके। और क्योंकि जिम्बाब्वे उतनी अच्छी टीम है भी नहीं, मतलब देखिए मैं जिम्बाब्वे को इतना ख़राब नहीं बता रहा हूँ, मैं SRILANKA को थोड़ा ज़्यादा अच्छा बता रहा हूँ, ठीक है। और क्या है, ये विकेट कीपिंग भी करेंगे मोस्ट लाइकली, तो ये कैप्टन वाइस कैप्टन के अच्छे ऑप्शन होंगे, और और भी ज़्यादा अच्छे ऑप्शन तब होंगे जब ये टीम बैटिंग करेगी। सदीरा इंपॉर्टेंट होंगे पहली इनिंग में, वेन्यू पे रिकॉर्ड बंदे का काफ़ी अच्छा है। असलंका की बात आती है, बॉलिंग बैकअप देगा, और मुझे बैटिंग से उम्मीद केवल तब है इनकी जब ये टीम पहले बैटिंग करेगी, और बॉलिंग अगर ये कर ले तो बात अलग है, वैसे चांसेस कम है। वेन्यू पे ठीक ठाक सा रिकॉर्ड है। दसुन शनाका जो है इस मैच में खेलेंगे, और शनाका में भी बॉल कर ले और करेंगे भी तो ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार ओवर। वेन्यू पे रिकॉर्ड ठीक ठाक और अगेंस्ट भी। हसरंगा एक बेहतरीन प्लेयर, जिम्बाब्वे के अगेंस्ट मैच खेले, ठीक ठाक सा रिकॉर्ड है। और देखिए अब ये भी ध्यान रख के चलना कि काफ़ी दिनों के बाद इंजरी से ये आ रहे हैं, अब पता नहीं वैसी ही बॉलिंग ये करे जो पहले करते थे या नहीं, तो थोड़ा कैप्टन बनाना भी रिस्क होगा और नहीं बनाना भी, क्योंकि बनाना ऐसे रिस्क होगा क्योंकि लोगों का कैप्टन सिकंदर रजा होगा और हमारा ये होगा, और नहीं बनाना इसलिए होगा रिस्की क्योंकि अगर मान लो मैंने नहीं बनाया और ये वही सेम बॉलिंग कर रहा है, तीन विकेट लेगा तो मेरे एल लग जाएंगे, तो ये थोड़ा सा लक फैक्टर वाला कॉल होगा, लेकिन हाँ ये है कि अच्छा कॉल होगा। उसके बाद वेलालगे का जो है पहला मैच होगा अगेंस्ट वेन्यू पे वेलालगे ने बेहतरीन बॉलिंग की हुई है, मधुशंका एक बेहतरीन बॉलर है और इवन इनके अगेंस्ट इन्होंने तीन विकेट निकाले हुए भी है। बाकी चामीरा और महेश तीक्ष्णा की बात आती है तो जिम्बाब्वे की तरफ से महेश तीक्ष्णा ने मैचेस खेले हुए हैं और आखिरी मैच में चार विकेट, मतलब पाँच मैच में छः, चार मैच में छः विकेट है। और वेन्यू पे आप देखोगे तो भाई ऑब्वियस सी बात है हर मैच में विकेट मिलेगा ही, क्योंकि इसका ये होम ग्राउंड रहने वाला है। और ये बेंच के प्लेयर है जिसमें जफारी वंडरसाई ने मैचेस खेले जिम्बाब्वे के अगेंस्ट और बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया है। अब देखते हैं खेलेगा नहीं खेलेगा, चांसेस तो काफ़ी कम है।
अब हम बात करते हैं सेकंड टीम की जो ZIMBABWE की है। अब जैसा मैंने आपको बोला था ना कि ZIMBABWE की पहले बॉलिंग आई तो ये मैच थोड़ा रिस्की होगा, तो मैं बताता हूँ। देखिए वहाँ से कोई भी ऐसा बॉलर नहीं है जिसको आप ड्रॉप करना चाहोगे, ना दुष्मंता चामीरा, ना मधुशंका, ना तीक्ष्णा और ना हसरंगा। एक बार के लिए वेलालगे को चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन अगर बैटिंग करती है टीम तो और भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, क्योंकि सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स को वैसे ही हेल्प मिलती है, है ना। अब अगर ये बॉलिंग करती है ना तो नगारवा और मुजराबानी ये कंफर्म डेथ ओवर्स करेंगे, और डेथ ओवर्स में चाहे कितनी भी अच्छी टीम क्यों ना हो विकेट जाते ही जाते हैं। अगर आप इनको लोगे, ठीक है, तो दो प्लेयर तो ये हो गए क्योंकि 10-10 ओवर इनके कंफर्म है। तीसरा आपका सिकंदर रजा भी होगा, तीन तो आपको किसी हालत में लेने ही पड़ेंगे। अब वहां से आप जाओगे तो पांच बॉलर तो वो थे, ठीक है। उसके अलावा आप मेंडिस को ड्रॉप नहीं कर सकते हो, ना आप सदीरा को ड्रॉप कर सकते हो, ना अविष्का फर्नांडो को, क्योंकि वेन्यू पे रिकॉर्ड बहुत अच्छा है बंदे का, और असलंका को भी। तो आठ प्लेयर वहाँ, ये नौ प्लेयर तो वहाँ से आ रहे हैं और तीन प्लेयर यहाँ से, तो बारह प्लेयर तो ये हो रहे हैं। जबकि अभी तक तो एरविन भी टीम में नहीं आया है, ना रेयान बर्ल आया है। तो ये इसलिए मैच थोड़ा रिस्की हो जाएगा क्योंकि तेरह प्लेयर की टीम बनती नहीं है, ग्यारह की ही बनती है। उसके बाद हम बात करते हैं इनके मेन बॉलर्स की। सो देखिए Richard Ngarava, Wellington Masakadza, Muzarabani, Ryan Burl और सिकंदर रजा, ये एक्सपेक्टेड है इनके मेन बॉलर रहेंगे। और सिक्स नंबर पे ऑप्शन में रहेंगे ल्यूक जोंगवे। एक्सपेक्टेड लाइनअप में टिनेशे और जेरोल जो है जेलोड ओपन करेंगे, Craig Ervine one down, Sikandar Raza second down, फिर रेयान बर्ल, मडांडे। मडांडे एक बहुत अच्छा प्लेयर है भाई, अभी आपने देखा ही होगा आयरलैंड के अगेंस्ट शानदार परफॉर्मेंस दिखाया। और सबसे अच्छी बात बताई क्या है ना, ये आराम से टिक के खेलता है। तो अगर ये टीम बैटिंग करती है ना, आप आराम से ले सकते हो ZIMBABWE की तरफ से इसको, बैटिंग करती है तो। बॉलिंग करती है तो थोड़ा रिस्की होगा, क्योंकि अगर बॉलिंग करती है टीम और मान के चलो ज़्यादा स्कोर नहीं होता है, मतलब ज़्यादा स्कोर तो होगा लेकिन उस केस में उतना इंपॉर्टेंट नहीं रह पाएगा क्योंकि पूरा मौका मिलेगा नहीं बंदे को। फर्स्ट इनिंग में आराम से खेलेगा, कोई प्रेशर रहेगा नहीं कि भाई इतने रन बनाने हैं, वो तो इनके ऊपर रहेगा कि कितना टारगेट SRILANKA को देना है। पावर प्ले में मुजराबानी और जोंगवे और वहीं पे नगारवा, नगारवा भी आएगा, लिखा नहीं है। डेथ ओवर्स में जोंगवे, नगारवा, मुजराबानी, ये तीनों मतलब पावर प्ले में भी आएंगे और तीनों डेथ में भी आएंगे। अब यहाँ से हम देखते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड और प्लस में वेन्यू का रिकॉर्ड। तो जेलोड की बात आती है, एक मैच खेला है, जीरो रन है। टीना, टीनाशे की बात आती है, दोनों जगह पे पहला मैच होगा, वेन्यू पे और अगेंस्ट भी। एरविन ने मैचेस खेले, एक मैच 91 बहुत अच्छा, बाकी चार में फ्लॉप है। वेन्यू पे पहला मैच होगा। सिकंदर रजा SRILANKA के अगेंस्ट मैचेस खेला है और उतना कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, केवल एक ही मैच अच्छा है 56 वाला, बाकी देख सकते हो बिल्कुल फ्लॉप रहा है, केवल एक ही मैच अच्छा है और यही रीज़न है। और मुझे उम्मीद भी है उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाएगा जब इसकी टीम बैटिंग करेगी। हाँ बॉलिंग करेगी तो फिर यार मैं कंफर्म इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाऊंगा। रेयान बल की बात आती है, SRILANKA के अगेंस्ट ठीक ठाक सा रहा है, वेन्यू पे पहला मैच होगा, मैक्सिमम प्लेयरों का पहला ही मैच है, ठीक है। मडांडे का अगेंस्ट भी और वेन्यू पे भी। टॉनी का वेन्यू और अगेंस्ट दोनों जगह पे। जोंगवे ने एक मैच खेला है। रिचर्ड नगारवा एक बहुत सॉलिड बॉलर है, बहुत ही सॉलिड, और मैं कंफर्म लूंगा इसको। अगर ये टीम बॉलिंग करती है ना, मैं कंफर्म लूंगा, और बैटिंग करती है तो मैं मोस्ट लाइकली ले भी सकता हूं अगर मैं जिम्बाब्वे की तरफ से थोड़ा सा भी फेवर जाऊंगा तो, वरना मैं नहीं लूंगा। बाकी मसाकाद्जा की बात आती है तो एक विकेट लिया है चार में, और मुजराबानी भी वही सेम बॉलर है जैसे नगारवा है, सेम काम करेगा जो नगारवा करेगा, तो ये भी इंपॉर्टेंट होगा पहली बॉलिंग पे। और ये बेंच के प्लेयर है जिसमें काफ़ी चांस कम है कि कोई खेलेगा। अब हम बात करते हैं हमारी टीम की। सो वैसे तो मैं स्टार्टिंग में बोल चुका हूं कि मेरी फाइनल टीम Telegram पे मिलने वाली है, तो जो भी ऐसे बंदे हैं जो अभी भी वीडियो को देख रहे हैं और Telegram से नहीं जुड़े, तो मेरे भाई देखिए मैंने अभी तक आपको सारी चीज़ें समझा दी है कि कब इन्वेस्ट करना है, क्या आपको करना है कैप्टन वाइस कैप्टन को लेके, और कौन से प्लेयर कितने इंपॉर्टेंट होंगे, कौन प्लेयर खेलेगा, सब तो मैं बता चुका हूँ। अब पूरा काम बचता है आपका Telegram पे, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से Telegram जरूर ज्वाइन कर लेना जिन्होंने नहीं किया है, और मैंने कमेंट में भी लिंक दिया हुआ है, वहां से भी ज्वाइन कर सकते हो। टीम की अगर मैं बात करता हूँ, सो देखिए सबसे पहले मैं क्लियर कर देता हूँ, आपका जहाँ मन करे वैसे तो आप वहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। बाकी अगर मैं अपनी बात करता हूँ, मेरा कहाँ इन्वेस्टमेंट होगा तो वो लीग इलेवन पे होगा, और स्पेशली अगर जिम्बाब्वे ने पहले बॉलिंग की नहीं तो, यानी कि SRILANKA की पहली बॉलिंग पे तो, अगर बैटिंग करती है तो फिर उस केस में फिर थोड़ा सा गेम चेंज होगा और मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अभी मैं टीम भी SRILANKA की पहली बॉलिंग के बेस पे बना रहा हूँ। विकेट कीपिंग में कुशाल मेंडिस को मैंने पिक किया हुआ है, निशांका नहीं खेलेगा, अगर आपने लिया हुआ है तो आप इसको हटा देना। उसके अलावा बैटिंग सेक्शन में रेयान बल और क्रेग एरविन, ठीक है, दोनों बेस्ट है, और अविष्का फर्नांडो को लिया हुआ है। आसालंका को लूंगा मैं, लेकिन पहली बैटिंग पे। उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन में आपको आना है, यहाँ पे वानिंदु हसरंगा, सिकंदर रजा और दुनित वेलालगे। उसके बाद आपको बॉलिंग में आना है और माहिश तीक्ष्णा, दुष्मंता चामीरा और वहीं पे आपका और दिलशान मधुशंका। तो ये मेरी स्मॉल, और देखिए एक प्लेयर बचा हुआ है, ये पहले तो आप टीम देख सकते हो। ये मेरे जो दस प्लेयर अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो ना, ये लगभग कंफर्म है अगर ये टीम बॉलिंग की तो, ठीक है। अब मान लो इलेवेंथ प्लेयर की मैं बात करता हूँ, अब ये है ना आपके ऊपर डिपेंड है कि आप किसके साथ जाना चाहते हो, क्योंकि देखिए सबकी चॉइस अलग है। हाँ, ड्रीम इलेवन पे आप खेलते हो ना तो आपका आखिरी प्लेयर रहेगा सदीरा समारा विक्रमा, ध्यान देना, क्योंकि आठ प्लेयर आराम से ले सकते हैं ड्रीम इलेवन पे। अब लीग इलेवन की बात करते हैं। देखिए मडांडे मैं चाहता हूं लेना, लिटरली बहुत अच्छा प्लेयर है ये, लेकिन मडांडे से थोड़ा मतलब डर रहेगा कि अगर विकेट फेंक दिया ना तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि हसरंगा जैसा बॉलर इनको टिकने मोस्ट लाइकली नहीं देगा। बट फिर भी अच्छा है, आप चाहो तो इसको ले सकते हो। मैं लेने वाला हूँ नगारवा को, और उसका रीज़न है क्योंकि नगारवा देखिए एक तो अच्छी फॉर्म से आ रहा है, और प्लस में जो एन फर्नांडो है ना और अविष्का फर्नांडो, ये दोनों ऐसे प्लेयर हैं जो पहली बॉल से चाहेंगे हिटिंग स्टार्ट करना, और उस चीज़ का फ़ायदा नगारवा को हो सकता है क्योंकि ये उस कंडीशन में विकेट निकाल लेता है। बाकी ये इसकी जगह आप कोई भी अनदर प्लेयर चाहते हो तो ले सकते हो। कैप्टन फिलहाल के लिए वानिंदु हसरंगा है और वाइस कैप्टन मेरा दिलशान मधुशंका है। जैसे ही पहले बैटिंग करती है SRILANKA, उस केस में रज़ा को मैं वीसी कर दूंगा और हसरंगा को मैं कैप्टन तो करूंगा ही, बट उस केस में वेलाल की जगह पे सदीरा होगा और वहीं पे एरविन की जगह पे चारित असलंका होगा और बाकी फिर एक वो भी प्लेयर होगा मेरे पास ब्लेसिंग मुजराबानी। बाकी देखिए जो भी चेंजेस होंगे इन्फॉर्म कर दिए जाएंगे Telegram पे। फिलहाल के लिए डेमो टीम है। इन्वेस्टमेंट देखिए जैसा मैंने बताया वैसा अगर करोगे तो आपके लिए फ़ायदा होगा और बाकी आपकी मर्जी है ही। अब आपका काम सारा Telegram पे डिपेंड है, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से जरूर ज्वाइन कर लेना। वीडियो जिस चीज़ के लिए बनाई गई थी वो फिनिश हो चुकी है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।